यह है guys noise core fit two smart watch, latest smart watch Flipkart पे लॉन्च होने वाली है एंड ये एक राउंड dial smartwatch है। तो आज हम जानेंगे इस प्रोडक्ट के फीचर, फंक्शन एंड हम इसको कर लेंगे अनबॉक्स। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर कर दीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिले, आपको लेटेस्ट गैजेट्स की वीडियो मिले। स्टार्ट करते हैं noisefit core two के unboxing के साथ।
तो गाइज ये है noisefit core two जो कि हम बात कर रहे थे एंड चलिए अनबॉक्स करते हैं। अगर बॉक्स पे सामने की तरफ बात करें तो noisefit core two यहाँ पे लिखा हुआ है। पीछे की तरफ कुछ की फीचर हाईलाइटेड हैं, डिस्प्ले साइज, सेंसर एंड कुछ कंट्रोल। ये नॉइस फिट एप्लीकेशन नहीं, noise की सिंक एप्लीकेशन सपोर्ट करेगी जो कि हम आपको बाद में बताएंगे। ऊपर की तरफ आपको एक बुकलेट यहाँ पे मिल जाती है, उसके बाद आपको वो आपकी वॉच मिलेगी। पैकेजिंग वाइज मैं अब की बार इतना इंप्रेस नहीं हूँ, वेरी बेसिक पैकेजिंग दी हुई है noise ने।
तो गाइस smartwatch हमारे अनबॉक्स हो चुके हैं, बॉक्स कंटेंट वेरी बेसिक मिलता है एंड पैकेजिंग इतनी इंप्रूव नहीं है। रीजन है प्राइस भी इस smartwatch का।
तो गाइस अगर प्रोडक्ट की हम यहाँ पे बात करें, स्ट्रैप सिलिकॉन का मिलेगा, noise का लोगो आपको मिल जाएगा एंड क्वालिटी स्ट्रैप की ओके है, आप इसको रिमूव कर सकते हैं। ग्रीन कलर परचेज के नीचे की तरफ आपको यहाँ पे मैट फिनिश के साथ noise का लोगो एंड डायल मिलता है, जहाँ पे चार्जिंग पॉइंट है, सेंसर दिए गए हैं, दो बटन्स हैं, यूज कर सकते हैं। एंड डिस्प्ले लगता है तो काफ़ी बड़ा है बट बेजल साइज बहुत बड़े यहाँ पे रखे गए। फर्स्ट टाइम ऑन करने के लिए ऊपर वाला बटन आपको प्रेस करना पड़ेगा एंड जो एप्लीकेशन मैं बोल रहा था वो आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी।
लुक वाइज अगर हम बात करें तो ये एक क्लासिक smartwatch जैसा लुक थोड़ा प्रोवाइड करने की ट्राई किया, राउंड डायल रखा गया है वॉच का, तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी मैं बोलूँगा, थोड़ा rough and tough kind of यहाँ पे बिल्ड है, बट कोई भी प्रोटेक्शन नहीं है, स्क्रीन प्रोटेक्शन जो कि किसी भी वॉच में हमें इस बजट पे देखने के लिए नहीं मिलती। अगर हम मूव करें स्क्रीन क्वालिटी पे, स्क्रीन पे हम पहले देखेंगे तो आपको मिलेगा एक बड़ा बेजल जो इसकी स्क्रीन ऑफ के टाइम पे है, बट अगर हम इसको ऑन करते हैं तो वो बड़ा बेजल के अंदर एक और बेजल दिया गया है, तो जो डिस्प्ले है वो साइज काफ़ी कम है, बट डिस्प्ले मैं बोलूँगा जस्ट ओके है इंडोर एंड आउटडोर कंडीशन में, इतना कुछ हाई रेजोल्यूशन यहाँ पे नहीं है।
तो वैसे फर्स्ट टाइम पेयर करने के लिए noise सिंक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी एंड उसके बाद यहाँ पे डिवाइस पे आके कंफर्म करना है एंड आपको noisefit core two का ऑप्शन मिल जाएगा। तो देखते हैं कितने टाइम में ये कनेक्ट होती है। पेयरिंग में आपके दो चार मिनट लगाएगा एंड तो उसके बाद आप रेडी हैं यूज़ करने के लिए आपकी वॉच को।
अगर हम यूज़र इंटरफेस वाइज बात करते हैं।
यूजर इंटरफेस वाइज बात करते हैं तो आप अपने राइट टू लेफ्ट स्वैप कर लें या लेफ्ट टू राइट स्वैप कर लें, आपको एक इन्फिनिटी मेन्यू मिलता है जिसमें सिर्फ दो ही ऑप्शन दिए गए हैं। तो वेरी बेसिक है। ऊपर से आप स्वैप करेंगे नोटिफिकेशन, नीचे से स्वैप करने के बाद आपको एक क्विक सेटिंग का पैनल मिल जाएगा जहाँ पे कुछ सेटिंग्स आप यूज़ कर सकते हैं। Then जो ऊपर वाला बटन है वो प्रेस करके आप मेन्यू में एक्सेस हो जाएगा एंड नीचे वाला बटन से आपको जो है वर्कआउट मोड का एक्सेस मिल जाएगा। फिफ्टी वर्कआउट यहाँ पे आते हैं। फीचर फंक्शंस वाइज बात कर लें गाइस तो heart rate, S P O two जैसे वेरी बेसिक सेंसर मिल जाएंगे। स्लीप एंड ब्रीथ आपको यहाँ पे मिलता है। Then fifty workout mode आपको मिलते हैं जहाँ पे बेसिक स्पोर्ट मोड दिए गए हैं एंड आप यूज़ कर सकते हैं इंडोर एंड आउटडोर। उसके अलावा आपको म्यूजिक कंट्रोल, कैमरा कंट्रोल जैसे फंक्शन मिल जाएंगे। वेदर भी आप चेक कर सकते हैं एक बार आपकी एप्लीकेशन से सिंक होने के बाद। Then clock, find my phone, flash light जैसे फीचर फंक्शन यहाँ पे हैं। एडिशनल फीचर की बात करें तो आपको ब्राइटनेस कंट्रोल मिल जाएगा, डी एन डी जैसे यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है एंड उसके अलावा आप अपनी फ़ोन को फाइंड कर सकते हैं। रेस टू वे का ऑप्शन भी है जो कि आप इनेबल एंड डिसेबल कर सकते हैं ऐप से।
टू वन का एक डिस्प्ले है, T F T I P S display है, two forty into two forty के रेजोल्यूशन के साथ। I P sixty eight मिलेगा आपको, water and dust resistant. Then guys basic sensor यहाँ पे अवेलेबल हैं, वन हंड्रेड यहाँ पे वॉच फेसेस हैं एंड कस्टमाइज वॉच फेस का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। प्रोडक्ट मुझे बजट के अकॉर्डिंग लगा कुल मिला के ओके, इतना कुछ खास नहीं लगा। अगर हम सेंसर की एक्यूरेसी वाइज बात करते हैं, सेंसर कितना एक्यूरेट है, तो दो सेंसर हैं। फर्स्ट मैंने ट्राई आउट किया, हल्का सा मुझे डिफरेंस लगा, then again try किया थोड़ा इसको टाइट पहन के, and heart rate and S P O two मुझे काफ़ी एक्यूरेट लगे। अगर हार्ट रेट की एक्यूरेसी वाइज बात करें तो कंसिस्टेंट भी था एंड एक्यूरेट भी था। S P O two wise जो डेटा था, एस, जो S P O two wise guys जो डेटा हमें मिल रहा था ऑक्सी मॉनिटर पे एंड वॉच पे, वो नियरली सिमिलर था। फेक सेंसर वाइज अगर मैं बात करता हूँ तो ऑन टेबल कोई भी फेक सेंसर यहाँ पे नहीं दिया हुआ, बट अगर आप इन सेंसर को ब्लॉक कर देंगे किसी भी ऑब्जेक्ट से, लाइक uh, कुछ ऑब्जेक्ट केला, सेब या कोई भी अनदर ऑब्जेक्ट, मैंने ट्राई किया था एक आर्टिफिशियल प्लांट पे, तो फेक सेंसर यहाँ पे निकल के आ रहे थे एंड इस कंडीशन में फेक सेंसर आपको मिला। रेस टू वेक का ऑप्शन की हम डिटेल में बात करें तो वर्क करता आप इनेबल डिसेबल कर सकते हैं as per your requirement and जो फंक्शन वर्क करता है वो एट टाइम वर्क करता है आउट ऑफ टेन, मुझे कुल मिला के ओके लगा। वॉच फेसेस गाइस, आपको कस्टमाइज वॉच फेस आपके एप्लीकेशन में जाके करना होगा एंड वेरी सिंपल है। हंड्रेड प्लस वॉच फेस आपको दिए गए हैं एडिशनल एंड मुझे लगा कुल मिला के वो वॉच फेस ओके। अगर आप कस्टमाइज वॉच फेस यहाँ पे यूज़ करेंगे तो आपको आपके स्टेप का जो डेटा है वो वॉच पे देखने के लिए नहीं मिलेगा, मेनली होम स्क्रीन पे। तो उसके लिए आपको एक इंफॉर्मेटिव वॉच फेस यूज़ करना पड़ेगा जिससे कि आपको आपका स्टेप का डेटा मिल जाए। And according to step data मुझे कुल मिला के ओके लगा, इतना कुछ डिफरेंस नहीं था, नियर टू एक्यूरेट यहाँ पे डेटा है आपके स्टेप। अगर हम बात करते हैं क्या आप कॉल यहाँ पे डिक्लाइन कर सकते हैं, मैसेज रीड कर सकते हैं, तो गाइस आप कॉल डिक्लाइन भी कर पाएंगे एंड मैसेज रीड भी कर पाएंगे, लेकिन फुल मैसेज डिस्प्ले नहीं होगा। एंड इमोजी को ये smartwatch आपका सपोर्ट नहीं करती, तो इमोजी आपको आइदर क्वेश्चन मार्क के फॉर्म में मिलेगा या किसी दूसरे फॉर्म में आपको इमोजी मिल जाएगा। अदर अपडेट का भी ऑप्शन यहाँ पे है एंड आप तीन से चार वॉच फेस अपनी वॉच में स्टोर करके रख सकते हैं, जो कि आप लॉन्ग प्रेस करके डिस्प्ले को वहां से चेंज कर सकते हैं। अगर मैं कंक्लूजन पे आऊँ एंड बात करें कि वैल्यू फॉर मनी है smartwatch है या नहीं है, तो गाइज लुक डिज़ाइन मुझे कुल मिला के ओके लगा, फीचर भी ठीक ठाक दिए गए हैं, but competition under two thousand rupees हद से ज़्यादा हो चुका है। इवन noise की कुछ स्मार्ट वॉचेज इससे ज़्यादा फीचर देती है इसी बजट पे। तो गाइज मुझे इस वॉच को लेने का इतना कुछ खास पर्पस नहीं मिलता। अगर आपको एक rough and tough smart watch चाहिए तो ही smartwatch का परचेज कीजिए and round dial smart watch अगर आपकी प्रेफरेंस है तो ये आप ले सकते हैं। एक्यूरेसी मुझे कुल मिला के ओके लगी, प्रोडक्ट भी डिसेंट है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, until then stay tuned, bye bye.